सो हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी के लिए गुड न्यूज, वैकेंसी आई है बम्पर HPCL Rajasthan Refinery में, यानी कि HRRL में। तो यहाँ पर वैकेंसी आई है, uh, बहुत सारी वैकेंसी है डिप्लोमा के लिए, बीटेक के लिए। तो कौन एलिजिबल है, क्या क्राइटेरिया है, कितनी वैकेंसी है, यहाँ पर टोटल हम देखते हैं। आपको बेटा जाना है, देखिए यहाँ पर H R R L dot in, H R R L dot in पर जाना है। यहाँ पर आप आएंगे करियर के सेक्शन में, तो करंट ओपनिंग के टैब पे आइएगा। तो यहाँ पर बेटा देखिए आपको मिलेगा करंट ओपनिंग में ये वाली वैकेंसी आपको मिल जाएगी, diploma holder and science graduate, ये जो वैकेंसी आपको ये मिल जाएगी। सो व्यू डिटेल एडवर्टीजमेंट पे क्लिक करिएगा। मैंने ऑलरेडी यहाँ पर डाउनलोड किया है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। <coughs> तो यहाँ पर बेटा अगर आप देखेंगे तो ये जो वैकेंसी है वो किसके लिए है आपको दिखा देता हूं। ये बेटा जो वैकेंसी है बेसिकली वो HPCL Rajasthan Refinery की तरफ से निकाली गई है, जिसमें अलग अलग पोजीशन में वैकेंसीज हैं। अलग अलग पोजीशन में जो वैकेंसीज हैं, जरा देखिए यहाँ पर junior executive fire and safety में अगर आप देखेंगे यहाँ पर junior executive fire and safety में टोटल वैकेंसीज 37 है। जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल में टोटल वैकेंसीज यहाँ पर 4 है और असिस्टेंट अकाउंट में 2 है, असिस्टेंट इंजीनियर केमिकल में 2 है, इंजीनियर मैकेनिकल में 14 वैकेंसी है, इंजीनियर केमिकल में 27 वैकेंसी है, इंजीनियर फायर एंड सेफ्टी में 4 वैकेंसीज हैं। अब बेटा अगर आप यहां पर देखेंगे तो इस कैटेगरी में junior executive fire and safety में एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल में या असिस्टेंट अकाउंटेंट ऑफिसर में, assistant engineer chemical, assistant engineer mechanical, तो यहां तक अगर आप देखेंगे तो यहां तक कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। लेकिन अगर आप इंजीनियर मैकेनिकल में अप्लाई करते हैं तो आपको 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, इंजीनियर केमिकल में 3 साल का और इंजीनियर फायर एंड सेफ्टी में 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सबके लिए जो एज लिमिट है यहां तक देखिए 25 साल है और यहां से 3 जो कैटेगरी है, इंजीनियर मैकेनिकल, इंजीनियर केमिकल और इंजीनियर फायर एंड सेफ्टी, यहां पर 29 साल की मैक्सिमम एज मानी गई है, ठीक है ना। तो एक तो चीज आपको ये क्लियर हो जाए। दूसरी चीज और देख लेते हैं, जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं बेटा वो कमेंसमेंट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो कल से ये ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा 5 सितंबर से और last date of online application 4 अक्टूबर को रहेगा, ठीक है। और ऑल कंप्यूटेशन ऑफ एज, यानी कि जो आपका एज का क्राइटेरिया लिया जाएगा वो लिया जाएगा 26 अगस्त 2024, यानी कि 26 अगस्त 2024 तक या तो आपकी एज 25 साल या फिर मैक्सिमम 27 साल होनी चाहिए एज पर द रिक्वायरमेंट. तो यहां पर बेटा देखिए, यहां पर एलिजिबिलिटी जो है <coughs> वो देख लेते हैं। जो जूनियर एग्जीक्यूटिव है फायर एंड सेफ्टी में, उनमें एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, 3 साल का फुल टाइम रेगुलर डिप्लोमा होना चाहिए और science graduate with minimum 60% aggregate percentage in all semester, aggregate of all semester should be 60%, general OBC non creamy layer EWS category के लिए और 50% जो बच्चे एससी एसटी पीडब्ल्यूडी में आते हैं उनके लिए, and with valid heavy vehicle driving licence भी इनके पास होना चाहिए। एनी सर्टिफिकेट कोर्स, अगर आपका कोई सर्टिफिकेट कोर्स है मिनिमम 6 महीने का फायर सेफ्टी में या फायर एंड सेफ्टी में, तो ये आपके लिए एक्स्ट्रा एडवांटेज हो जाएगा जो बच्चे फायर एंड सेफ्टी से हैं, ठीक है ना। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो बेटा यहाँ पर जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल की बात कर लेते हैं। तो जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल में अगर आप देखेंगे तो नंबर ऑफ वैकेंसीज चार है। तीन साल का डिप्लोमा आपको चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, ठीक है। तो तीन साल का डिप्लोमा आपका होना चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग में 60 परसेंट एग्रीगेट मार्क के साथ। अगेन वही general OBC non creamy layer और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। बाकी जो बच्चे एससी एसटी कैटेगरी और पीडब्ल्यू पीडब्ल्यूडी में आते हैं उनके लिए 50 परसेंट का मिनिमम क्राइटेरिया यहाँ पर होना चाहिए एग्रीगेट ऑफ ऑल सेमेस्टर। इसके बाद बेटा देख लेते हैं कि अब असिस्टेंट अकाउंटेंट ऑफिसर ये हम छोड़ देते हैं, इसको हम कवर नहीं करेंगे, तो सीए वगैरह के लिए है। असिस्टेंट इंजीनियर केमिकल में आपका चार साल की डिग्री होनी चाहिए, बी या बीटेक होना चाहिए। केमिकल में, पेट्रोकेमिकल में मिनिमम 60 परसेंट एग्रीगेट मार्क के साथ, average of all semester, again 60 percent other OBC non creamy layer और ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों के लिए, बाकी 50 परसेंट एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए होना चाहिए, ठीक है ना। अब यहाँ पर बेटा अगर आप देखेंगे असिस्टेंट जो इंजीनियर, जो इंजीनियर मैकेनिकल है, इसमें भी आपका सेम चाहिए, यानी कि फोर ईयर की डिग्री चाहिए बीई बीटेक की, 60 परसेंट एग्रीगेट चाहिए, पीडब्ल्यूडी या एससी एसटी वाले बच्चों के लिए 50 परसेंट मिनिमम चाहिए। लेकिन यहाँ पर एक जो सबसे बड़ा क्राइटेरिया है वहां पर एक्सपीरियंस आपको चाहिए मिनिमम तीन साल का। तो इस कैटेगरी में जो इंजीनियर मैकेनिकल की कैटेगरी है इसमें सिर्फ वही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास तीन साल का एक्सपीरियंस है, <coughs> ठीक है ना। लेकिन अगर आप एग्जीक्यूटिव में अप्लाई करेंगे, जूनियर एग्जीक्यूटिव में, तो आपको वहां पर एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। तो ये सब चीजें यहाँ पर हैं बेटा। और मैं आपको दिखा दूं और जो आपके काम की चीज है, इंजीनियर केमिकल में भी सेम चीजें हैं, आपकी डिग्री बी बीटेक होना चाहिए केमिकल इंजीनियरिंग में, पेट्रोकेमिकल में, और तीन साल का एक्सपीरियंस आपका रेलिवेंट फील्ड में होना चाहिए। तो और जो इंपॉर्टेंट चीज है बेटा, देखिए again engineer fire and safety में तो यहाँ पर फोर ईयर का आपका फुल टाइम डिग्री होना चाहिए B BTech, again sixty percent mark के साथ फायर एंड सेफ्टी में। Other other category OBC non creamy layer EWS में आपका जो एग्रीगेट परसेंट है वो 60 होना चाहिए, बाकी कैटेगरी में एससी एसटी पीडब्ल्यूडी में 50 परसेंट आपको चाहिए। और यहाँ पर भी तीन साल का एक्सपीरियंस आपको मांगा गया है रेलिवेंट फील्ड में। आते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट चीजें देख लेते हैं। अब देखिए जो डेजिग्नेशन है, जो एमोल्यूमेंट्स है, यानी कि जो आपकी सैलरी है वो ई जीरो कैटेगरी में आपको तीस हजार से एक लाख बीस हजार मिलेगी, जो कि जूनियर एग्जीक्यूटिव वाली है जिसमें मैकेनिकल की चार सीटें हैं। ई वन कैटेगरी में चालीस हजार से एक लाख चालीस हजार असिस्टेंट इंजीनियर और इंजीनियर की कैटेगरी में आपको पचास हजार से एक लाख साठ हजार तक की सैलरी मिलेगी। यहां पर सीटीसी यानी कि कॉस्ट टू कंपनी लिखी हुई है कि पर एनम आपको इतना मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा कंपनी से आपको टीए डीए ये सब भी मिलेंगे, एचआरए, मेडिकल बेनिफिट्स, पर्क्स, ये सब आपको टाइम टाइम पे मिलते रहेंगे, ठीक है ना। तो प्रोबेशन एंड रिटेंशन देखा जाए यहाँ पर, तो प्रोबेशन जो है, जो सिलेक्टेड ऑफिसर है will be on probation for one year. पहले आपको डेट ऑफ ज्वाइनिंग से एक साल तक प्रोबेशन के पीरियड पर रखा जाएगा। उसके बाद जब सक्सेसफुल हो जाएगा आपका कंप्लीशन ऑफ प्रोबेशन पीरियड, जब आपका प्रोबेशन पीरियड क्या हो जाएगा, सक्सेसफुल हो जाएगा, the officer will be considered for confirmation as per company policy. तो आपको कंपनी की पॉलिसी के हिसाब से कंफर्मेशन दिया जाएगा, ठीक है बेटा। Retention amount, the amount of rupees three thousand per month will be Are marked as retention amount uh, for E0 and an amount of 5000 per month will be marked for retention of E1 and E2 category. अगर यहां पर देखेंगे तो आपका जो तीन हजार रुपए है वो ईयर मार्क किया जाएगा, पांच हजार ईयर मार्क किया जाएगा पर मंथ, ताकि आप कंपनी को छोड़ के भागे ना, क्योंकि कंपनी आपके ट्रेनिंग के ऊपर पैसे खर्च करती है। तो बेसिकली वो एक तरह से आ, कुछ फिक्स अमाउंट आपका हर महीने काट लेगी ताकि आप कंपनी को इजीली छोड़ ना पाए, ठीक है ना। और ये जो प्लेसमेंट एंड पोस्टिंग है बेटा वो कहां पर की जाएगी, एच आर आर एल के एनी प्लेस इन कंट्री, जहां पर भी इनके साइट इनकी है वहां पर भी कहीं पर भी आपकी पूरे कंट्री में पोस्टिंग हो सकती है। शॉर्टलिस्टिंग और सिलेक्शन का मेथड देखेंगे तो सीबीटी इसमें होगा, स्किल टेस्ट होगा और पर्सनल इंटरव्यू, यानी कि तीन स्टेज में होगा, सीबीटी, स्किल टेस्ट और पीआई यहां पर दिया जाएगा। और कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होगा वो ऑब्जेक्टिव होगा, निगेटिव मार्किंग यहां पर नहीं होगी। दो मार्क जिसमें दो पार्ट आएंगे सीबीटी में, जनरल एप्टीट्यूड जिसमें आपके English language, quantitative aptitude test, intellectual potential test आएगा, लॉजिकल रीजनिंग, डेटा इंटरप्रिटेशन आएगा। टेक्निकल प्रोफेशनल नॉलेज में अगर आप देखेंगे तो इसमें comprising of questions related to qualifying degree, educational background, यानी कि आपको इसमें आपके सब्जेक्ट से क्वेश्चन यहां पर मिलने वाले हैं, ठीक है ना। तो ये दो स्टेज में आपका टेस्ट भी होगा, देख लीजिएगा। अब यहाँ पर क्वालिफाइंग मार्क वगैरह सब कुछ दिया है कि स्किल टेस्ट में कितना चाहिए, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में कितना चाहिए और पर्सनल इंटरव्यू में कितना चाहिए, तो सब कुछ यहाँ पर बेटा दिया हुआ है। बाकी अगर आप देखेंगे तो इसकी लास्ट डेट मैंने आपको बता ही दिया है कि कैसे आपको करना है। बाकी आप वेबसाइट पर जाकर बेटा फॉर्म को फिल आराम से कर सकते हैं। तो जो बच्चे थोड़ा सा अपना हाइट वाइट देख लीजिएगा, जो मेल है उनके लिए हाइट दे रखा है, फीमेल के लिए हाइट दे रखा है, तो वेट वगैरह सब दे रखा है, तो इसको आप देख लीजिएगा, ठीक है ना। बाकी बेटा आ, मैंने आपको पूरा बता ही दिया कि क्या करना है और कैसे अप्लाई करना है, तो आपको वेबसाइट पर जाकर बेसिकली वहां पर अप्लाई कर लेना है। जो रिजर्वेशन है वो आपको गवर्नमेंट की पॉलिसी के हिसाब से टोटल मिल जाएगा, ठीक है। जो भी रिजर्वेशन है वो गवर्नमेंट की पॉलिसी के हिसाब से आपको दे दिया जाएगा। तो बाकी और कुछ इसमें खास नहीं है। बाकी आप वेबसाइट पर जाकर फॉर्म को आराम से भर सकते हैं। आपके पास ईमेल आईडी वैलिड वगैरह होनी चाहिए, फोटो होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए, ये सब यहाँ पर आपका होना चाहिए। और पेमेंट आप एप्लीकेशन की पेमेंट आप कर सकते हैं। देखिए एप्लीकेशन जो है वो ग्यारह सौ रुपए, ग्यारह सौ अस्सी रुपए का फॉर्म है। और जो अदर ओबीसी, एनसीएल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है उनके लिए नॉन रिफंडेबल अमाउंट है ग्यारह सौ अस्सी प्लस पेमेंट गेटवे चार्ज जो भी आपका लग रहा है, यानी कि इसमें एक हजार और प्लस जीएसटी है one eighty percent plus payment gateway charge, एक हजार रुपए का फॉर्म, eighteen percent GST, GST ग्यारह सौ अस्सी रुपए हो गया। और जो पेमेंट गेटवे यानी कि जो पेमेंट का आपका चार्ज लगेगा ऑनलाइन तीस पैंतीस रुपए वो आपका यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है ना। <coughs> और जो एससी एसटी पीडब्ल्यूडी वाले बच्चे हैं उनके लिए कोई फीस नहीं, उनके लिए फॉर्म फ्री है। तो बेसिकली आप यहां पर जाकर देखिए how to apply, click here to apply, यहां से आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं और आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। कल से इसका फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएगा। बाकी आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं कि आपका क्या डाउट है। आप मुझसे बेसिकली कमेंट बॉक्स में बेटा आप यहाँ पर पूछ सकते हैं जो भी आपका डाउट है, चाहे वो किसी ब्रांच के बच्चे हो, आप मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी अगर आप चाहें तो मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसी वीडियो में आके आप देखिए, ये जो वीडियो यहाँ पर चल रहा है इसी वीडियो में आप आके आ, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे यहाँ पर आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, Rahul Mishra sir Testbook, आप इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए थैंक यू सो मच, इस वीडियो को शेयर करके जाइएगा एंड uh, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, कर दीजिएगा। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके भी जाइएगा। Thank you so much.